गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर। डियर स्टूडेंट, अभी आपकी excise department government of Bihar में वैकेंसी निकल के आ रही है। Excise and registration department government of Bihar. यह वैकेंसी आप देख सकते हैं, केंद्रीय चयन पार्षद सिपाही भर्ती। डियर स्टूडेंट, इस, इसके पूरे नोटिफिकेशन को आप अच्छे से समझेंगे। ये वैकेंसी बहुत अच्छी खासी वैकेंसी है डियर स्टूडेंट, लगभग अप्रॉक्सीमेट सात सौ वैकेंसी है, टोटल छः सौ नवासी पोस्टेड हैं और इसमें मेल फीमेल कैंडिडेट एलिजिबल हैं। तो डियर स्टूडेंट, इसमें आप सब बहुत अच्छे से इस वीडियो को देखें जिससे आप पूरी नोटिफिकेशन को अच्छे से समझ सकें। डियर स्टूडेंट, मैं आप सबको बताता चलूँ कि यहाँ पर सबसे पहले जो आपका है वेतन क्या क्या है, वेतन लेवल क्या है, तो वे वेतन लेवल आप यहाँ से देखेंगे इक्कीस हज़ार सात सौ से तिरपन हज़ार के बीच में होगा जो वेतन लेवल होगा आपकी। टोटल वैकेंसी जो आपकी है सिक्स एट्टी नाइन है, यहाँ से आप ये चीज़ देख सकते हैं। डियर स्टूडेंट, उसके बाद आगे बढ़ेंगे, आपको फॉर्म अप्लाई करने की तिथि मैं आपको बता दूं, आपकी फॉर्म अप्लाई करने की तिथि जो है चौदह ग्यारह दो हज़ार बाईस से स्टार्ट होती है और लास्ट डेट आपकी है चौदह बारह दो हज़ार बाईस। तो कृपया इस बात को अच्छे से देख लें, चौदह बारह और दो हज़ार बाईस, इस डेट को आप लास्ट डेट मान लें, यही डेट आपकी फ़ी पेमेंट की भी लास्ट डेट है। डियर स्टूडेंट, उसके बाद आप आगे बढ़ेंगे तो आपको ये पता चलेगा कि फ़ीस कितनी है इसकी। तो फ़ीस स्टूडेंट आपके जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस भाइयों की इनकी जो है अदर स्टेट जो है या अदर स्टेट है, जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस या अदर स्टेट, इनकी फ़ीस जो है टोटल फ़ीस जो है सिक्स सेवेंटी फाइव है। इनकी फॉर्म अप्लाई करने की फ़ीस जो जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस हैं अदर स्टेट। और जो स्टूडेंट आपके एस सी एस टी हैं उनके उन स्टूडेंटों की फ़ीस जो है एक सौ अस्सी रुपये रखी गई है, जो ये as per government of Bihar के अकॉर्डिंग डिसाइड की गई है, जो student S C S T हैं उनके लिए। आपकी पेमेंट मोड वही रहेगा जिससे आप लगभग लोग पेमेंट करते हैं, तो इसमें आपकी बहुत ज़्यादा आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ये सारी वैकेंसी आपको बताई जाएंगी कि कैसे कैसे क्या करना है, आपका क्या है प्रोसेस इसका करने का। और इसमें क्या है, सबसे पहले जो उसने क्राइटेरिया रखा है कि आदमी जो, जो भी स्टूडेंट इसको अप्लाई कर रहा है उसका सबसे पहले क्राइटेरिया इंडियन इंडियन होना चाहिए। और एक प्राउडेड मोमेंट आप फील करेंगे कि आपके गवर्नमेंट ऑफ बिहार ने जो बहुत ही प्राउडेड मोमेंट आपको फील कराया है कि उसने थर्ड जेंडर अलाउड कर लिया। दोस्तों, इन लोगों को भी नौकरी मिलना आसान हो जाएगा और इनके लिए अलग से पोस्ट भी बनाई गई है। डियर स्टूडेंट, हम आगे बढ़ेंगे। आपकी अभ्यर्थी की शैक्षिक अर्हता क्या होना चाहिए, वो टेन प्लस टू होनी चाहिए। शैक्षिक अर्हता क्या होनी चाहिए, टेन प्लस टू होनी चाहिए, इंटरमीडिएट होना चाहिए। वो आपके बिहार राज्य सरकार के मदरसे बोर्ड से हो सकता है अथवा संस्कृत बोर्ड से हो सकता है, किसी भी बोर्ड से हो सकता है, संस्कृत हो सकता है, अंग्रेजी हो सकता है, आचार्य हो सकता है, समकक्ष किसी भी डिपार्टमेंट में वो टेन प्लस टू होना चाहिए। डियर स्टूडेंट, उसके बाद आगे बढ़ेंगे हम। अभ्यर्थी की उम्र दिनांक एक एक दो हज़ार बाईस को मैट्रिक अथवा समकक्ष प्रमाण पत्र के अनुसार लिया जाएगा। जो भी स्टूडेंट हाई स्कूल पास कर चुके हैं बिहार स्टेट बोर्ड से, उनके हाई स्कूल के समकक्ष ही उनकी एज को कंसीडर किया जाएगा, ये बात उसने यहाँ पे बताई है।
उसके बाद आगे बढ़ेंगे आप डियर स्टूडेंट, तो सामा इसमें लिखा गया है सामान्य वर्ग के पुरुषों एवं महिलाओं के लिए न्यूनतम उम्र अट्ठारह वर्ष होना चाहिए, जो कि आप देख सकते हैं वो भी मिनिमम होता है, लगभग सभी को पता है। और मैक्सिमम उम्र सामान्य वर्ग के लिए पच्चीस वर्ष है। किसी भी स्टेट गवर्नमेंट में अप्रॉक्सीमेट ये वैल्यू सही है, बट क्या है कि आपको सामान्य वर्ग के जो भी स्टूडेंट हैं जो जनरल और ई डब्ल्यू एस कंसीडर करते हैं उनके पच्चीस वर्ष होनी चाहिए। पिछड़े वर्ग के अत्यंत पिछड़े वर्ग कोटि के पुरुष के लिए न्यूनतम उम्र अट्ठारह वर्ष और अधिकतम उम्र सत्ताईस वर्ष है। ये बात आप देख लें, उनके लिए अधिकतम उम्र सत्ताईस वर्ष है। उसके बाद आप आगे बढ़ेंगे तो ये चीज़ें और आप देखते चले जाएंगे। एस सी एस टी के लिए अधिकतम क्या है, तीस वर्ष है, यहाँ पे देखेंगे। उसके बाद आप आगे बढ़ेंगे तो आगे बढ़ेंगे तो आपको और सारी जानकारी दी जाएगी। बिहार के बिहार के वैसे सरकारी सेवकों को उच्चतर वेतन की सेवा संवर्ग में जाने के लिए प्रतियोगिता परीक्षा में भाग लेने है तो अधिकतम आयु सीमा पाँच वर्ष की छूट दी जाएगी, जिन्होंने नियमित सेवा एवं न्यूनतम तीन वर्षों की अवधि पूरी कर ली है। तो ये ये लोग भी अपना दे ध्यान से देख लें, इनको छूट मिली हुई है जो बिहार सरकारी में पहले से ही काम कर रहे हैं। उसके बाद क्या होगा डियर स्टूडेंट, आगे बढ़ेंगे हम लोग। क्या क्या है इसमें, मैट्रिक के समकक्ष प्रमाण पत्र अंकित जन्मतिथि के आधार पर ही की जाएगी, ये आप देख ही चुके हैं। अब अभ्यर्थी की सबसे बड़ी कंसिडरेशन आती है अभ्यर्थी के शारीरिक मापदंड, क्योंकि ये वैकेंसी आपकी लगभग बिहार पुलिस की तरफ से जो एक्साइज डिपार्टमेंट में है, लेकिन पूरा प्रोसेस बिहार पुलिस ही करेगी। इसका पूरा जो फिजिकल होगा बिहार पुलिस के अकॉर्डिंग होगा। ऊंचाई, सीना और वजन के लिए कोई अंक देय नहीं होगा। सबसे पहले है जैसे कोई ज़्यादा लंबा है, कोई किसी का वेट ज़्यादा है या किसी का सीना ज़्यादा है, तो उसके लिए कोई अंक नहीं दिया जाएगा, या पहले ही लिख दिया गया है। परंतु विवाहित अर्हता पूरी कर नहीं करने वाले अभ्यर्थी असफल घोषित हो जाएंगे, इस बात को समझना आप लोग डियर स्टूडेंट। परंतु विहित आर्था आहारताएँ पूरी नहीं करने वाले अभ्यर्थी असफल हो जाएंगे। जिनका जो, जो इसने बिहार स्टेट ने, बिहार स्टेट पुलिस ने डिसाइड किया है कि इनका सीना इतना होना चाहिए, ऊंचाई इतनी चाहिए, अगर वो आप फुलफिल नहीं करोगे तो आप जो है आ, आ, आपको जो है अनएलिजिबल कर दिया जाएगा इस वैकेंसी के लिए। तो कृपया आप सब इस बात को बहुत अच्छे से ध्यान दें कि आपकी ऊंचाई कितनी है, ये सब अभी आपको मैं बता दे रहा हूँ कितनी कितनी आपकी लगेगी। तो ऊंचाई अनारक्षित यानी सामान्य वर्ग के लोग, पिछड़े वर्ग के पुरुषों के लिए न्यूनतम आयु एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर है, वन सिक्सटी फाइव है। अनारक्षित एवं पिछड़े वर्ग जनरल और ओबीसी के लिए पैंसठ, एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर है। अत्यंत पिछड़े वर्ग के लिए 160 सेंटीमीटर है डियर स्टूडेंट, यहाँ भी देखेंगे अत्यंत के लिए 160 सेंटीमीटर है। तो ये दोनों बात आप लोग ध्यान लें, जनरल ओबीसी वाले एक सौ पैंसठ जिनकी हाइट होनी चाहिए और अत्यंत पिछड़े वर्ग के लिए 160 होनी चाहिए। अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति के लिए 160 सेंटीमीटर रखेंगे। सभी वर्ग के महिलाओं के लिए यहाँ महिलाओं को छूट दिया गया है, 155 सेंटीमीटर होनी चाहिए, चाहे वो जनरल की हो, ओबीसी की हो, ईडब्ल्यूएस की हो या किसी की भी हो महिलाएं, तो उनको 155 सेंटीमीटर दिया गया है। तीन सिर्फ पुरुषों के लिए है, तीन यहाँ पे सिर्फ पुरुषों के लिए नियम बनाए गए हैं, जिसमें पहले सीना है। अनारक्षित वर्ग पिछड़ा वर्ग के पुरुषों के लिए इक्यासी सेंटीमीटर बिना फुलाए होना चाहिए, जो आप यहाँ से देख सकते हैं इक्यासी सेंटीमीटर बिना फुलाए होना चाहिए, फुला करके छियासी सेंटीमीटर होना चाहिए न्यूनतम, ये बोला गया है, ये आपकी मैक्सिमम नहीं है। फुलाने के बाद सीना की माप आपकी कम से कम पाँच सेंटीमीटर होनी चाहिए, जो भी आप यहाँ से देख सकते हैं।
आप अच्छे से इस बात को कंसीडर कर लें। अगर आप इसकी एलिजिबिलिटी इसमें कोई दिक्कत है तो आप इसमें बिल्कुल अप्लाई नहीं कर पाएंगे या बाद में आप छाट दे जाएंगे, कोई उसमें भी दिक्कत नहीं। अच्छा, यही चीज़ अब अनुसूचित जाति के लिए क्या है, अनुसूचित जातियों के लिए उन्यासी सेंटीमीटर बिना फुलाए, चौरासी सेंटीमीटर फुलाने के बाद होना चाहिए, बट इनका भी पाँच सेंटीमीटर का अंतर होना चाहिए, इनका भी पाँच सेंटीमीटर फूलना चाहिए। महिलाओं के लिए सीना की माप नहीं होगी, महिलाओं के लिए ये चीज़ें पहले अच्छे से बता दी गई हैं। आप यहाँ देख लीजिए चौथा नोटिफिकेशन, इनका सीने का नहीं वजन सभी वर्गों की महिलाओं के उम्मीदवार के लिए न्यूनतम फोर्टी एट के जी होना चाहिए, जो कि यहाँ आवश्यक है। वेट आपका फोर्टी एट के जी होना ही चाहिए। किन्नर, कोथी, हिजड़ा, transistor, transgender, transgender, third gender अभ्यर्थियों के लिए शारीरिक मापदंड तथा शारीरिक दक्षता परीक्षा का मापदंड पिछड़े वर्ग की महिला अभ्यर्थियों के समान ही होगा। इस बात को आप लोग देखें, जो पिछड़े वर्ग की महिलाएं हैं, जो थर्ड जेंडर हमारे होते हैं, किन्नर हो गए, कोथी हो गए, बाकी जितने जेंडर हैं उनकी पिछड़े वर्ग की महिलाओं के अभ्यर्थियों के समान ही होंगे सारी चीज़ें। मापदंड, शारीरिक मापदंड जो होंगे पिछड़े वर्ग की महिलाओं के समान ही होंगे। तो डियर स्टूडेंट, इस बात को भी आप लोग अच्छे से देख लें। उसके बाद ये स्टूडेंट आपकी बात आती है लिखित परीक्षा क्या क्या होगी, लिखित परीक्षा कैसे कैसे होगा, नियुक्ति की प्रक्रिया क्या होगी। तो प्रथम चरण में लिखित परीक्षा होगी। आपको आवेदन बता दें, लिखित परीक्षा का उत्तर, लिखित परीक्षा का स्तर बिहार स्तर बिहार बिहार विद्यालय परीक्षा समवर्ती दसवीं अथवा समकक्ष स्तर का होगा, यानी आपके जो क्वेश्चन आएंगे वो दसवीं के स्तर के आएंगे, ये बात अच्छे से समझ लें। उसके बाद क्या होगा डियर स्टूडेंट, जो है आपके सौ अंक होंगे टोटल, सौ अंक आपके टोटल होंगे, लिखित परीक्षा में सौ अंकों की होगी। प्रश्न पत्र दो घंटे में एक प्रश्न पत्र में कुल सौ अंक होंगे। देखिए सौ एम सी क्यूज होंगे, यहाँ से आप देख सकते हैं सौ एम सी क्यूज होंगे टोटल। उसके बाद क्या होगा, इसमें प्रत्येक सही उत्तर के लिए एक अंक काटे जाएंगे, यानी निगेटिव अंक, प्रत्येक सही उत्तर के लिए एक अंक दिया जाएगा, तो आपका एक अंक का ही होगा, सौ क्वेश्चन होगा, सौ मार्क का होगा। उसके बाद आपका क्या होगा dear student, O M R based होगा पेपर। ऐसा नहीं है कि आप जो है वो ऑनलाइन मोड समझ के बैठ जाएं, तो ओ एम आर होगा, ओ एम आर पे ही आपको प्रिंट करना रहेगा। यहाँ पे सारी जानकारी उम्मीदवार की दी गई है, ओ एम आर की दी गई, तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं अच्छे से। उसके बाद दोस्तों हम आगे बढ़ेंगे तो लिखित परीक्षा का स्तर बिहार विद्यालय की परीक्षा समिति परीक्षा समिति की दसवीं कक्षा मैट्रिक अथवा समकक्ष स्तर का होगा। लिखित परीक्षा में हिंदी, अब इस बात को बहुत अच्छे से देखें आप लोग, हिंदी, अंग्रेजी, गणित, सामाजिक विज्ञान, विज्ञान, सामान्य विज्ञान, जो भी है आपका यही है लिखित परीक्षा। इसका आप चाहें स्क्रीनशॉट ले लें, आपका सिलेबस यही है, इसका स्क्रीनशॉट आप अच्छे से ले सकते हैं। लिखित परीक्षा में तीस प्रतिशत अंक से कम अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थी शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए असफल घोषित किए जाएंगे। जिनका भी थर्टी परसेंट टोटल एग्जाम का थर्टी परसेंट अगर नहीं आया परसेंटेज में, तो उनको अभ्यर्थी को शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए जो है क्वालिफाइड नहीं किया जाएगा, यानी फिजिकल के लिए आप क्वालिफाई नहीं होंगे अगर लिखित परीक्षा में आपका थर्टी परसेंट अंक कम से कम अंक आप प्राप्त करते हैं। इसलिए आप मिनिमम थर्टी परसेंट अंक प्राप्त करें सौ में, तभी आप शारीरिक के लिए वहाँ के लिए क्वालिफाई कर पाएंगे। डियर स्टूडेंट, हम आगे बढ़ेंगे लिखित परीक्षा अंतिम मेधा सूची के आधार पर नहीं होगी। लिखित परीक्षा केवल शारीरिक योग्यता परीक्षा के लिए क्वालिफाई होंगे। बस जो लिखित परीक्षा होगी ये पहली वाली, ये आपकी इसी से क्वालिफाई नहीं हो जाएगा, ये इसको बस सिर्फ आपको फिजिकल तक ले जाने के लिए किया जाएगा। लिखित परीक्षा में आप यहाँ से देख सकते हैं। अब यहाँ से आपकी दौड़ आती है, क्या क्या होगी, द्वितीय चरण में क्या हो क्या होंगे, सेकंड चरण में क्या क्या होंगे, तो इस बात को आप लोग अच्छे से देखें। इसमें क्या होगा, आपकी रनिंग होगी 1.6 किलोमीटर की, आपकी जो है, जो कि आपको टाइम दिया गया छः मिनट, आपको छः मिनट में 1.6 किलोमीटर की रनिंग करनी ही करनी है एटलीस्ट आपको ये आपका दिया गया है। पाँच मिनट से कम पे अगर आप करते हैं तो पचास अंकों को एक्स्ट्रा दिए जाएंगे। ये बात आपकी बहुत बड़ी बात निकल के आ रही है कि अगर पाँच मिनट से कम में आप पूरी रनिंग कंप्लीट कर लेते हैं 1.6 किलोमीटर को तो पचास अंक दिया जाएगा। पाँच मिनट पा-, पाँच मिनट से पाँच मिनट बीस सेकंड तक करते हैं तो आपको चालीस अंक दिया जाएगा। पाँच मिनट में अगर पाँच मिनट बीस सेकंड से अधिक एवं पाँच मिनट चालीस सेकंड मिले तो आपको तीस अंक दिया जाएगा। यहाँ से आप देख सकते हैं तीस अंक दिया जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से आप एक चीज़ अच्छे से कंसीडर कर सकते हैं कि अगर आप रनिंग बिफोर कंप्लीट कर रहे हैं तो आपको उसके लिए मार्क भी दिया जाएगा, जो कि आपको फिजिकल में मिलेगा। अगर आप रिटर्न क्वालिफाई करते हैं, रिटर्न में मिनिमम थर्टी परसेंट मार्क अगर आप जॉब करते हैं तो आप आगे फिजिकल के लिए जाएंगे। और फिजिकल में जाने के बाद में अगर आप रनिंग को वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर को बिफोर कंप्लीट कर रहे हैं छः मिनट के, तो आपको उसके लिए आपको पचास अंक दिए जाएंगे, चालीस अंक दिए जाएंगे अकॉर्डिंग टू टाइम डिसीजन। उसके बाद डियर स्टूडेंट हम आगे बढ़ेंगे। महिलाओं के लिए भी, महिलाओं के लिए चार मिनट, सभी कोटि की महिलाओं के लिए चार मिनट से कम में अगर कर देती है तो उनको पचास अंक दिया जाएगा। यहाँ से आप देख सकते हैं, महिलाएं भी इस चीज़ का स्क्रीनशॉट ले लें। जो जितने भी हमारे फीमेल स्टूडेंट हैं वो सब इसका स्क्रीनशॉट लेकर के अच्छे से इसका समझ लें कि उनको रनिंग कैसे करनी है और रनिंग में भी मेहनत करनी है, क्योंकि रनिंग से भी हमें आपको यहाँ पे नंबर मिल रहा है। डियर स्टूडेंट इस बात का अच्छे से ध्यान दें कि रनिंग में से भी आपको यहाँ पे नंबर ऑब्टेन हो रहे हैं, तो आपको रनिंग हल्के में नहीं लेना है, जितना आपको फोकस उस पर देना है उतना ही इस पर देने हैं। अब आपका जो स्टूडेंट एक और फ़ायदा है, गोला फेंक पच्चीस अंक का होगा सभी कोटि के लिए। गोला फेंक जो होगा पच्चीस अंक का होगा और गोले का जो वेट होगा डियर स्टूडेंट वो सिक्सटीन पाउंड का होगा। यहाँ से आप ये भी देख सकते हैं, गोला हल्का नहीं होगा, सिक्सटीन पाउंड का गोला होगा, देख सकते हैं आप। और न्यूनतम सोलह फीट फेंकना होगा, न्यूनतम आपको सोलह फीट गोला फेंकना होगा, सोलह पाउंड का होगा। अब आप अच्छे से इसके भी पूरे डाटा ले सकते हैं कि आपको अगर सोलह से सत्रह फीट तक कोई फेंक देता है, जो भी अभ्यर्थी सोलह से सत्रह फीट तक फेंक देता है तो उसको zero point nine, sorry, zero nine अंक प्राप्त होंगे। अगर वो सत्रह से सत्रह से ज़्यादा एवं अट्ठारह फीट तक फेंक देता है तो तेरह अंक प्राप्त होंगे। यदि बीस फीट से ज़्यादा कोई स्टूडेंट फेंक देता है जिसकी शारीरिक दक्षता अच्छी होगी, वो बीस फीट से भी ज़्यादा फेंक देगा तो उसको पच्चीस अंक दिए जाएंगे। यहाँ से आप देख सकते हैं ये बहुत बड़ा अचीवमेंट होगा, सिलेक्शन पे भी ये चीज़ें निर्भर करती हैं। तो डियर स्टूडेंट आप आगे बढ़ें और इस पर प्रैक्टिस करना शुरू कर दें। बारह फीट से तेरह फीट तक नौ अंक है। अब ये आपके पुरुषों के अभ्यर्थियों के लिए किया जाएगा, जो भी होगा, महिलाओं के लिए किया जाएगा। ये सारी चीज़ें आप पुरुषों के लिए हो गई, महिलाओं के लिए हो गई। अब आप आगे बढ़ोगे तो ऊंची कूद अधिकतम पच्चीस अंक है, ऊंची कूद में भी आपको नंबर दिए जाएंगे। डियर स्टूडेंट, ये सबसे बड़ी बात है कि आपको फिजिकल में भी नंबर यहाँ पे आवंटित किए जा रहे हैं। देखिए चार फीट पे तेरह अंक है, अगर आप ऊंची कूद चार फीट कूद जाते हैं, यदि आप ऊंची कूद पाँच फीट कूद जाते हैं तो आपको पच्चीस अंक दिए जाएंगे, यहाँ से ये भी देख सकते हैं। उसके बाद ये स्टूडेंट इसका स्क्रीनशॉट लेते चलें आप लोग, अगर आपको याद ना रहे तो इसको आप प्रिंट आउट निकलवा के चिपका लें। सभी कोर्ट के महिलाओं के लिए ये है, जैसे पुरुषों के लिए था। आगे बढ़ेंगे हम इसको देखते हुए, और इसमें सारी चीज़ें आपको बताई दी गई हैं, क्या है क्या नहीं, फिजिकल हो गया। अब आप इसकी टोटल वैकेंसी देख सकते हैं किसमें किसमें अनारक्षित जो जनरल कैटेगरी के लिए है वो टोटल 272 वैकेंसी है, आप यहाँ से देख देख सकते हैं। और ईडब्ल्यूएस के लिए जो वैकेंसी है, ईडब्ल्यूएस के लिए 68 वैकेंसी है। उसके बाद आगे बढ़ेंगे अनुसूचित जाति के लिए 114 वैकेंसी है, यहाँ से देखें अनुसूचित के लिए 114। तो ये खांचा भी आप इसका भी स्लॉट्स को स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, जिससे आप अपनी वैकेंसी अपने अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग वैकेंसी को समझ सकें। जिस जो भी स्टूडेंट को इसमें प्रॉब्लम हो वो इसका स्क्रीनशॉट ले लें, यहाँ से देखें। आरक्षण आप यहाँ से देख सकते हैं। बाकी चीज़ें हैं वो आप लगभग क्या क्या हैं वो सब देख सकते हैं, चिकित्सा में कुत्सा में ये सब आप अच्छे से देख लें। यहाँ से जिस कोई स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम होगी तो मुझे कमेंट करेगा तो मैं उसको अच्छे से अपडेट दे दूँगा। बाकी और कोई ऐसी वो नहीं है इसमें, फॉर्म भरना आप सबको पता ही होता है। और बाकी आगे आगे के अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आगे की अपडेट आपको दे दी जाएगी, सारा डाटा आपको बता दिया गया है। धन्यवाद दोस्तों।